चैप्टर फोर, संज्ञा। आज हम चैप्टर फोर शुरू कर रहे हैं, जिसका नाम है संज्ञा, जिसे इंग्लिश में नाउन कहते हैं। नाउन यानी कि नेमिंग वर्ड। इसमें हम देख सकते हैं कि एक बच्चा अपने पिताजी के साथ चिड़ियाघर देख रहा है और वे कुछ बातें कर रहे हैं। तो हम चैप्टर शुरू करते हैं। पिताजी कह रहे हैं, देखो बेटा, चिड़ियाघर में कितने सारे पशु हैं। ये सभी जंगली पशु हैं, हमें इन्हें परेशान नहीं करना चाहिए। तो पिताजी अपने बेटे से कहते हैं कि चिड़ियाघर में बहुत से पशु हैं और वे सभी जंगली हैं, इसलिए हमें उन्हें परेशान नहीं करना चाहिए। और आप देख सकते हैं कि यहाँ जो शब्द है चिड़ियाघर, वो हाईलाइट किया हुआ है। मनु कहता है, पिताजी, क्या हम तोते और बंदर को कुछ खाने के लिए दे सकते हैं? यहाँ पर मनु, तोते और बंदर को भी हाईलाइट किया गया है। पिताजी, नहीं मनु, चिड़ियाघर में ये सब मना है। तो मनु अपने पिताजी से पूछता है कि क्या हम तोते और बंदर को कुछ खाने के लिए दे सकते हैं? तो पिताजी कहते हैं कि नहीं, चिड़ियाघर में ये सब मना है। और ये जो हमें वर्ड्स हाईलाइट करके दिए हुए हैं, ये क्या है सभी? ये सभी हमें नीचे दिया है कि उपरोक्त वाक्यों में चिड़ियाघर एक स्थान का नाम है, तोता पक्षी का व बंदर एक जानवर का नाम है, मनु एक लड़के का नाम व पिताजी पुरुष के लिए प्रयोग हुआ है। इन सभी शब्दों को हम संज्ञा कहते हैं। तो ये सभी जो हाईलाइट किए हुए वर्ड्स हैं, ये सभी संज्ञा है। और संज्ञा क्या होती है? जैसे किसी स्थान का नाम, यानी किसी जगह का नाम, किसी प्राणी का नाम, किसी लड़के का नाम, लड़की का नाम, ठीक है। इन सभी, ये जो सभी नाम होते हैं अलग-अलग चीज़ों के, उन्हें हम संज्ञा कहते हैं। और संज्ञा की परिभाषा है कि किसी प्राणी, वस्तु, स्थान, भाव आदि के नाम को संज्ञा कहते हैं, जैसे रवि, पेंसिल, दिल्ली, बुढ़ापा आदि। तो ये जो संज्ञा की परिभाषा है, इसे आप अपनी बुक में अंडरलाइन भी कर सकते हैं कि संज्ञा किसे कहते हैं। और लास्ट में जो ये हमें दिया हुआ है कि हर एक प्राणी, वस्तु या स्थान का कोई ना कोई नाम अवश्य होता है और ये जो नाम है यही उनकी पहचान है और ये जो नाम है इन्हीं को हम संज्ञा कहते हैं।
अभ्यास कार्य क, संज्ञा किसे कहते हैं, उदाहरण सहित लिखिए। तो जो हमने फर्स्ट पेज पर अंडरलाइन किया है संज्ञा की परिभाषा, वही आपको यहाँ लिखना है कि किसी प्राणी, वस्तु, भाव, स्थान आदि के नाम को संज्ञा कहते हैं। और उदाहरण में आप अपनी पसंद के कोई भी उदाहरण यहाँ लिख सकते हैं, जैसे किसी जानवर का नाम, किसी पक्षी का नाम, किसी व्यक्ति का नाम, किसी जगह का नाम, वो आपको यहाँ अपनी पसंद से लिखना है, यहाँ पे आपको लिखना है। ओके। ख, निम्नलिखित वाक्यों में संज्ञा पद चुनकर लिखिए। तो जो वाक्य हमें यहाँ दिए हैं उनमें हमें संज्ञा पद चुनकर लिखना है। सबसे पहले है जतिन कक्षा में बैठा है, तो यहाँ पे संज्ञा क्या होगी? एक तो जतिन, क्योंकि जतिन एक व्यक्ति का नाम है, और दूसरा कक्षा, क्योंकि कक्षा एक जगह का यानी कि स्थान का नाम है। तो इन दोनों ही शब्दों को हमने यहाँ पर लिखा है। नंबर टू, नीना पुस्तक पढ़ रही है, तो इसमें संज्ञा है सबसे पहले तो नीना और दूसरा है पुस्तक, क्योंकि नीना एक लड़की का नाम है और पुस्तक एक वस्तु का नाम है। नंबर थ्री, अध्यापक के हाथ में घड़ी है, तो अध्यापक और घड़ी। नंबर फोर, ताजमहल आगरा में है, तो यहाँ पे दो संज्ञाएं हैं, एक तो ताजमहल और एक आगरा। ताजमहल जो है वो भी एक जगह का नाम है और आगरा जो है वो भी एक स्थान का नाम है, वो एक शहर का नाम है, इसीलिए। नंबर फाइव, शेर हिरन के पीछे दौड़ रहा है, तो यहाँ पर दो संज्ञाएं हैं, शेर और हिरन, क्योंकि ये दोनों ही जानवरों के नाम हैं। ग, चित्रों को पहचान कर उनके नाम लिखिए। सबसे पहले चित्र है जो हमें दिया है वो है सूरज का चित्र, और उसके बाद है तोते का चित्र, फिर है शेर और बाद में है किताब। तो आपको भी इसी तरीके से ये नाम अपनी बुक में लिखने हैं। घ, क्या आप इनके नाम जानते हैं? चित्र पहचान कर नाम पूरे कीजिए। तो सबसे पहले है इंडिया गेट, फिर है कुतुब मीनार, और इसे तो हम सब जानते हैं ये क्या है, ये है ताजमहल।
नेक्स्ट, निम्नलिखित में जो नाम समूह से अलग हों, उस पर सही का निशान लगाइए। तो यहाँ पर हर क्वेश्चन में हमें चार नाम दिए हैं, जिनमें तीन नामों में समानता है, लेकिन एक नाम जो है वो समूह से बिल्कुल अलग है तो उस पर हमें टिक का निशान लगाना है। सबसे पहले है लड़की, स्त्री, आदमी और शेर। तो हम टिक का निशान लगाएँगे शेर पर, क्योंकि बाकी के तीनों इंसान हैं और शेर जो है वो है जानवर। नंबर टू, लाल किला, दिल्ली, ताजमहल और जंतर मंतर। तो यहाँ पे हम टिक का निशान लगाएँगे ताजमहल के ऊपर, क्योंकि लाल किला, दिल्ली, जंतर मंतर ये सब दिल्ली से जुड़े हुए हैं और ताजमहल जो है वो आगरा में है। नंबर थ्री, तोता, चिड़िया, हाथी और चील। तो यहाँ पे हम निशान लगाएँगे हाथी के सामने, क्योंकि बाकी के तीनों पक्षी हैं लेकिन हाथी एक जानवर है। नंबर फोर, राम, सुरेश, बिल्ली और पंकज। तो यहाँ पे हम निशान लगाएँगे बिल्ली के आगे, क्योंकि बाकी तीनों लड़कों के नाम हैं लेकिन बिल्ली एक जानवर है। नंबर फाइव, नमक, पानी, चाय और शरबत। तो हम यहाँ पे निशान लगाएँगे नमक के आगे, क्योंकि पानी, चाय और शरबत जो है वो तीनों पीने की चीज़ें हैं और उनमें समानता है, लेकिन नमक जो है वो बिल्कुल अलग है। नेक्स्ट, निम्नलिखित शब्दों को वाक्यों में प्रयोग कीजिए। हमें यहाँ पर कुछ शब्द दिए हैं और उन शब्दों का उपयोग करके हमें वाक्य बनाने हैं। तो सबसे पहला शब्द है मुंबई। तो हमने यहाँ पे वाक्य बनाया है मुंबई एक बड़ा शहर है। इसी तरीके से आप मुंबई शब्द को यूज़ करके कोई और वाक्य भी बना सकते हैं और वो भी लिख सकते हैं। नेक्स्ट है शेर। तो हमने एग्जाम्पल के तौर पे यहाँ पे वाक्य बनाया है कि शेर जंगल का राजा है। फिर है सरिता। तो नदी को सरिता भी कहते हैं। नंबर फोर शिमला। शिमला एक सुंदर शहर है। नेक्स्ट है भालू। तो भालू जंगल में रहता है। नंबर सिक्स पंकज। तो पंकज पुणे में रहता है। नंबर सेवन कानपुर। मेरे मामा कानपुर में रहते हैं। नंबर एट पुस्तक। मोहन एक पुस्तक खरीद कर लाया।
नंबर नाइन, पतंग। राजू को पतंग उड़ाना पसंद है। Number ten, pencil. Meena pencil से चित्र बना रही थी। तो हमने यहाँ पर जिस तरीके से वाक्य बनाए हैं, आपको भी इसी तरीके से इन शब्दों को यूज़ करके वाक्य बनाने हैं और अपनी बुक में लिखने हैं।